Hello everyone, welcome to the channel agricultural studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज का ये जो वीडियो है, इस वीडियो के दौरान हम एंटेमोलॉजी सब्जेक्ट के एक course title pest of crops and stored grains and their management के next topic insect pest of cotton के बारे में बात करने वाले हैं। Cotton की क्रॉप जिसे Fibre crops कहा जाता है, तो उस Fibre crops के ऊपर कौन-कौन से मेन INSECT PEST लगते हैं उनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो pest of cotton crops है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जामिनेशन में इसके ऊपर क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। साथ ही मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इस टॉपिक से पहले मैं polyphagous insect pest, pest of cereal crops, pest of oil seed, pulses और साथ में शुगर केन, इन, इन सब पे जो इंसेक्ट लगते हैं उनके ऊपर ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। तो जैसा कि आपने जाना कि आज की इस वीडियो के दौरान हम pest of cotton crops के बारे में बात करने वाले हैं। Cotton की क्रॉप जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट क्रॉप है, है ना। फाइबर के अंदर हम फाइबर गेनिंग के लिए जूट और cotton हम देखते हैं कि दो मेन ऐसी मेजर क्रॉप्स हैं जिनको काम में लिया जाता है। अब इन ये जो cotton की क्रॉप है इसके ऊपर बहुत सारे अलग-अलग तरह के इंसेक्ट लगते हैं, तो उनमें से जो मेन इंपॉर्टेंट पेस्ट होते हैं अगर उनको अगर हम क्लासीफाई कर दें, मेजर क्लासिफिकेशन देखें तो वो कुछ इस तरह से हो सकता है। किस तरह से? तो देखिए इनको हम sucking pest, bollworms, foliage feeder और साथ में cotton स्टेनर्स के रूप में डिवाइड कर सकते हैं। सकिंग पेस्ट मतलब कि जो cotton का प्लांट होगा उसके अंदर जो सॉफ्ट पार्ट्स होंगे, जैसे कि हम उसकी लीव्स देखें या टेंडर शूट्स देखें, तो उनके अंदर उसके सेल्स आपको ये सक करेंगे। तो कौन-कौन से होते हैं सकिंग पेस्ट? तो आप देख सकते हैं jassid, white fly, aphids, thrips, mealy bug और साथ में माइट्स। तो ये जो पेस्ट हैं ये क्या होते हैं? सकिंग पेस्ट होते हैं। और वहीं हम देखें बॉल वर्म्स, ध्यान से देखिए ये B O double L ball है, बी ए डबल एल वाला बॉल नहीं है। जनरल नॉलेज के रूप में बताना चाहूँगा कि B O double L ball यहाँ क्यों है कि जो cotton की जो रॉ फॉर्म होती है, है ना, पौधे के ऊपर जो लगी हुई होती है उसे हम B O double L ball कहा जाता है। लेकिन अगर हम उसे प्रोसेस करके एक स्फेरिकल फॉर्म में या गोलाकार आकार दे दें तो उसे B A double L ball कहेंगे, है ना। तो एक जस्ट जनरल नॉलेज के रूप में बताया मैंने। तो यहाँ हम देख रहे हैं bollworm, B O double L bollworms जो हैं ये, तो मतलब जो रॉ फॉर्म वाले cotton के ऊपर बॉल लगी है उसके ऊपर जो इंसेक्ट लगेंगे तो वो कौन से हैं? तो देखिए American bollworm, pink bollworm, spotted and spiny bollworms, B W मतलब बॉल वर्म है। तो इस तरह से कुछ ये जो बॉल वर्म्स हैं देखे जाते हैं। फोलिएज फीडर आप समझ ही सकते हैं जो कि पत्तियों पे जो है फीड करते हैं। तो फोलिएज फीवर फीडर्स के अंदर हम देखते हैं टबैको लीफ ईटिंग caterpillar, नाम में टबैको आता है बट इसका डैमेज कैटर हम देखते हैं cotton पे भी देखा जाता है। और हम देखते हैं साथ में कॉटन लीफ रोलर, तो ये पेस्ट जो है वो फोलिएज फीडर्स कहे जाते हैं। और वहीं लास्ट में हम देखें तो cotton stainers, stainers मतलब जो रंग दे जाते हैं, रंग दे जाते हैं मतलब जो cotton का लिंट होता है ना, लिंट मतलब आप समझ सकते हैं जो रेशा है, तो उनके हम या कह सकते हैं cotton की जो बॉल है उसके अंदर हम देखते हैं कोई ना कोई पर्टिकुलर रंग छोड़ जाते हैं, है ना। तो इसके अंदर दो मेन insects होते हैं जो कि हैं Red Cotton Bug और दूसरा हम देख रहे हैं dusky cotton bug. ओके, तो जैसा कि आपने जाना कि cotton के ऊपर बहुत अलग-अलग तरह के इंसेक्ट लगते हैं, तो इस वीडियो के अंदर हम कौन से ऐसे इंसेक्ट हैं जिनके बारे में डिटेल्स में बात करने वाले हैं। डिटेल्स मतलब कि इनके हम, अ, डैमेज को भी जानेंगे, इनके साइंटिफिक नेम को भी जानेंगे, उनकी life cycle को भी जानेंगे और साथ में हम ये भी जानेंगे कि उनका मैनेजमेंट किस तरह से किया जाता है, है ना। तो कौन-कौन से इंसेक्ट के बारे में आज हम डिटेल्स में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम Spotted Ballworm के बारे में बात करेंगे, फिर Pink Ballworm, फिर Red Cotton Bug, फिर Whitefly और एंड में हम जैसिड्स के बारे में भी बात करने वाले हैं। तो इस तरह से इस चार्ट के रूप में आप समझ सकते हैं कि हम दो लेपिडोप्टेरन इंसेक्ट के बारे में बात करेंगे, spot, spotted bollworm and pink bollworm, और साथ में तीन हेमिप्टेरन इंसेक्ट के बारे में बात करेंगे जो कि है red cotton bug, white fly और साथ में जैसिड्स। ओके, एक और इंपॉर्टेंट लेपिडोप्टेरन इंसेक्ट है जो जिसको हम कहते हैं अमेरिकन बॉलवर्म, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा। तो उसको मैं ऑलरेडी पल्सेस वाला जो वीडियो था उसके अंदर पहले ही डिस्क्राइब कर चुका हूँ, तो वापस टाइम खराब नहीं करेंगे हम। तो इस तरह से हम इस पाँच मेन इंसेक्ट के बारे में अब हम डिटेल्स में बात करने वाले हैं। ओके, तो चलिए सबसे पहले INSECT PEST के बारे में बात करते हैं जो कि है Spotted Ballworms। Spotted Ballworms जो है इनका साइंटिफिक नाम आप देख सकते हैं जो कि है एरियाज विटेला। पास में ही एक और बॉलवर्म लिखा गया है जो कि है Spiny Ballworm, इनका साइंटिफिक नेम है एरियाज इंसुलेना। ठीक है, अब इन दोनों में मेन फर्क नाम से ही समझ आ रहा है कि Spotted Ballworms जो होंगे उनकी लार्वल स्टेज में स्पॉट्स देखे जाएँगे उनकी बॉडी पे, है ना, धब्बे देखे जाएँगे। वहीं Spiny Ballworms में क्या होगा, तो स्पाइंस निकले हुए होंगे, स्पाइन मतलब कांटे, है ना, थ्रॉन लाइक स्ट्रक्चर्स जो है वो निकली हुई देखी थी। अब नेक्स्ट देखिए, इन दोनों की order और family तो सेम है, यानी कि order इनका lepidoptera है, family नक्टिडी है। ठीक है, डैमेज किस तरह से पहुंचाते हैं तो देखिए, when cotton plants are young, जब cotton प्लांट्स यंग होते हैं तो मतलब उनके बॉडी पार्ट सॉफ्ट होते हैं। The larva bore into the terminal portion of the shoots. जो शूट्स होते हैं, शूट मतलब जो तना है उसके अंदर ये जो लार्वा है वो एंटर होता है, which withers away and dry up. इस वजह से जो तना है वो सूख जाता है और ख़त्म हो जाता है। Later on they cause shredding of the fruiting bodies. हमने जाना कि जो फ्रूटिंग बॉडीज लगी हैं, जैसे हम बॉल कह रहे हैं, तो उनके ऊपर अब इसका अटैक होता है। Their entry holes get healed. अब एंट्री हो जाने के बाद हम देखते हैं कि इनकी एक्सक्रीटा जो होता है ना, Spotted Ballworm एक्सक्रीट करते हैं, या हम कह सकते हैं इनकी विष्ठा, है ना, मतलब अपना वेस्ट प्रोडक्ट से ही क्या कर लेते हैं, उस होल को बंद कर लेते हैं, हील कर लेते हैं। अब मतलब कुल मिला के उस बॉल के अंदर कौन है, तो अब ये Spotted Ballworm ही है, तो वो अब अंदर ही अंदर उसको डैमेज पहुंचाता है, ठीक है। तो यही लाइन है आगे continue, and in which they remain devouring both seed and fibre forming tissues. Fibre fibre forming tissues वगैरह के अंदर ही क्या करते हैं, डेवलप होते रहते हैं और उसे डैमेज पहुंचाते जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, the green balls attack attacked by Spotted Bollworms are often infected by fungi also. मतलब कि जो ये जो इन्फेक्टेड बॉलवर्म्स हैं इनके ऊपर फंजाई का भी बाद में अटैक देखा जाता है। फंजाई का अटैक हो जाएगा तो उससे क्या मतलब और ज़्यादा डैमेज हो गया, इनकी रॉटिंग हो जाएगी, which cause bolls to rot and dry up without opening. Opening हुई नहीं उससे पहले ये क्या होगी, अंदर से बॉल सड़ जाती है, रॉटिंग हो जाती है। नेक्स्ट हम देखें the infested bolls called aborted bolls. Aborted word का मतलब अब जानते हैं कि मतलब प्रोसेस कंप्लीट हुआ ही नहीं है इन बॉल्स के अंदर, पहले ही प्री मेच्योरिंग स्टेज के अंदर इनके अंदर डैमेज पहुंच गया, तो इसलिए हम कह रहे हैं the infested bolls are called aborted, है ना, मतलब पूरी तरह से मैच्योर ही नहीं हुई, open prematurely, premature stage के अंदर ही खुल जाती है, है ना, and produce poor lint. Lint मतलब रेशा जो होता है वो काफ़ी पुअर क्वालिटी का होता है, resulting in lower market value, और इससे मार्केट वैल्यू जो है वो बहुत कम हो जाती है इनकी। आ गया उसके डैमेज समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है इनका life cycle. Spotted Ballworms हैं, लेपिडोप्टेरन्स हैं। लेपिडोप्टेरन्स के अंदर कंप्लीट metamorphosis होता है। कंप्लीट metamorphosis यानी कि लाइफ के अंदर चार मेन स्टेजेस होती हैं। कौन कौन सी, तो हम देखते हैं egg, larva, pupa and adults. Eggs जो होते हैं उनकी क्या खास बातें हैं, तो देखिए they are laid singly 200 to 500, 1 millimetre in size on soft body parts of plant. आई बात समझ में, मतलब सिंगली मतलब एक, एकल रूप में ही आ, कितने एक फीमेल 200 से 500 अंडे ले करती है, एक मिलीमीटर साइज के होते हैं ये, और साथ में सॉफ्ट बॉडी पार्ट्स जो होते हैं प्लांट के वहाँ ले किए जाते हैं, और वहीं से हैचिंग होएगी, लार्वा निकलेगा और सॉफ्ट बॉडी पार्ट्स को डैमेज पहुँचाएगा। सॉफ्ट पार्ट्स कौन से, जैसे लीव्स हो गई या हम कह सकते हैं शूट्स या स्टेम। अब समर और विंटर्स के अंदर अलग अलग टाइमिंग होती है, जैसे हम कहें three to five days in summer and eight to nine days in winters के अंदर इनकी हैचिंग हो जाएगी और ये लार्वा निकलेंगे इनमें से। लार्वा की क्या खास बातें होंगी, तो देखिए ब्राउनिश वाइट कलर के होंगे, हेड जो होगा उनका डार्क होगा, और साथ में हम देखते हैं 1.2 से 1.3 मिलीमीटर इनका साइज होगा। और हम देखते हैं जो कि कंप्लीट मॉल्टिंग वगैरह होगी ना, तो उसके बाद डेवलप होते होते 22 से 25 मिलीमीटर तक लंबे हो जाएंगे। ओके, लार्वा जो है डैमेज पहुंचाता जा रहा है लगातार। उसके बाद हम देखते हैं क्या 10 से 12 दिन या वो तो समर्स में है और 15 से 20 दिन इन विंटर्स के अंदर ये किसमें बदल जाएंगे, प्यूपा स्टेज के अंदर आ जाएंगे। डॉर्मेंट स्टेज प्यूपा आप जानते हैं। तो अब ये प्यूपा कहाँ बनेगा, फॉलन लीव्स पे या हो सकता है प्लांट्स पे भी बन सकता है, जो कि या हम देख सकते हैं 5 टू 25 सेंटीमीटर इन सॉइल, 5 से 25 सेंटीमीटर डीप इन सॉइल के अंदर भी ये प्यूपा बनता है। लाइट ब्राउन कलर का होता है, ठीक है। अब ये जो प्यूपा है वो 5 से 10 दिन इन समर्स और 18 से 31 दिन इन विंटर्स, सर्दी और गर्मी में अलग अलग टाइमिंग के बाद ये एडल्ट्स में बदल जाता है। एडल्ट्स के अंदर क्या फ़र्क होता है तो आप जान लीजिए कि Spiny Ballworms और Spotted Ballworms, Spotted Ballworms जो हैं उनके एडल्ट्स के अंदर हम देखते हैं ग्रीन कलर के बैंड देखे जाते हैं, जबकि Spiny Ballworm का जो एडल्ट होता है उसके अंदर पूरे ही पंख जो होते हैं वो क्या होते हैं, ग्रीन कलर के होते हैं। तो थोड़ा सा फ़र्क होता है इनमें। तो इनके जो एडल्ट्स हैं पंख अगर पूरे फैल जाते हैं तो लगभग 21 मिलीमीटर साइज होता है इनका, और इनके बाद 3 से 4 दिन बाद इनके अंदर मैटिंग होती है तो उससे एग्स निकल आते हैं, और एग्स निकल आने के बाद कंप्लीट life cycle वापस चल जाता है। तो मतलब इसका हम देख सकते हैं, जिस तरह से आप चार्ट में देख सकते हैं कि समर्स के अंदर 25 से 35 दिन के अंदर ये life cycle कंप्लीट होता है, और विंटर्स के अंदर हम देखते हैं 34 टू 64 डेज़ के अंदर ये life cycle कंप्लीट हो जाता है। ओके, तो इस तरह से हमने life cycle और नेचर ऑफ डैमेज जाना किसका, Spotted Ballworms या हम कह सकते हैं Spiny Ballworms का। ओके, साथ ही Spotted Ballworms का जो मैनेजमेंट है या कि हम कह सकते हैं इन्हें किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है, तो उसका ये जो चार्ट है इससे आप स्क्रीन पे देख ही सकते हैं, तो इसे आप स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं। इसमें कुछ ज़्यादा खास नहीं है। हम देख सकते हैं कि डीप प्लॉइंग की जाए, रॉगिंग की जाए, मतलब कि जो इन्फेक्टेड प्लांट पार्ट है उन्हें काट के फील्ड से रिमूव कर दिया जाए, destroy affected plants, pheromone traps का यूज़ करना, स्प्रे करना, अलग-अलग पर्टिकुलर जो दवाइयाँ होती हैं उनकी पर्टिकुलर डोज जो दिखी है यहाँ पे उसे आप पढ़ सकते हैं। साथ में ट्राइकोडर्मा या एलास्मस जो स्पीसीज़ हैं उनको इसके, आ, बायोलॉजिकल कंट्रोल के रूप में हम देख सकते हैं। तो इस तरह से इनका जो मैनेजमेंट है वो भी आप यहाँ से याद कर सकते हैं। ओके, तो चलिए नेक्स्ट इंसेक्ट के बारे में बात करते हैं जो कि है Pink Ballworms. नाम से समझ आ रहा है कि Pink Ballworm यानी कि इनकी जो लार्वल स्टेजेस होंगी वो पिंकिश कलर की होंगी। ठीक है, साइंटिफिक नेम जो है वो है पेक्टिनोफोरा गॉसिपाइला, पेक्टिनोफोरा गॉसिपाइला, और इसका हम देखें order वो है lepidoptera, family जो है वो है गेलीचिडी। ठीक है, एक खास बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो Pink Ballworm है ये पौधे का जो फ्लावर पार्ट है उसके अंदर एंथर्स पे डैमेज ज़्यादा पहुंचाते हैं। ठीक है, क्यों बता रहा हूँ मैं ऐसा, क्योंकि जो Spotted Ballworm सब अभी हम पढ़ के आए हैं उसका अटैक हम फ्लावर के गाइनेशियम वाला पार्ट जो था है ना उस पर देखा जाता है उसका अटैक। गाइनेशियम या कह सकते हैं हम ओवरी वाला पार्ट जो है उस पर ज़्यादा डैमेज होता है, जबकि Pink Ballworm का अटैक कहाँ देख सकते हैं हम, एंथर वाले पार्ट्स में भी देखा जाता है, ठीक है। थोड़ा सा फ़र्क होता है, बताना चाह रहा था मैं आपको। और इसका डैमेज के बारे में अगर हम बात करें तो देखिए, the attacked flowers called rosette flowers, ध्यान रखेंगे आप कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम किसका कह सकते हैं हम, ये PINK BOLLWORM का, कि अंदर फ्लावर्स जो है वो रोजेट टाइप्स हो जाते हैं। रोजेट मतलब कह सकते हैं कि अलग ही इसकी शेप हो जाती है, मतलब खिंड सा जाता है, है ना फ्लावर, तो मतलब अस्त व्यवस्थ हो जाता है। तो मतलब इसको स्टेज को हम बोलते हैं रोजेट फ्लावर स्टेज देखी जाती है, किसकी वजह से, PINK BOLLWORMS की वजह से। And young ball fall off prematurely and those which mature do not open properly. कहने का मतलब ये हुआ कि यंग बॉल्स जो हैं वो जल्दी गिर जाती हैं, प्री मैच्योर होने से, मतलब मैच्योर होने से पहले ही गिर जाती हैं, एंड दोज विच मैच्योर, और जो मैच्योर हो जाती हैं वो ठीक से ओपन नहीं हो पाती, ठीक है। The damage seed cottons, the damaged seed cotton is difficult to pick, मतलब जो जिन पे डैमेज हुआ होता है उनकी पिकिंग ढंग से नहीं हो पाती। आप जानते होंगे कि cotton की क्रॉप्स के अंदर हैंड से पिकिंग की जाती है, तो वो ठीक से नहीं हो पाती। Discoloured and gives a lower ginning percentage, colour जो है उनका काफ़ी पुअर हो जाएगा लिंट्स का, गिनिंग परसेंटेज कम आएगा। गिनिंग प्रोसेस आप जानते होंगे कि लिंट को अलग करने का जो प्रोसेस होता है ना, उसे गिनिंग प्रोसेस कहते हैं। तो ये जो गिनिंग का प्रोसेस है, गिनिंग परसेंटेज है वो काफ़ी कम हो जाता है। And lower oil extraction and inferior spinning, spinning quality. और हम देखते हैं ऑयल्स वगैरह जो सीड्स से निकाले जाते हैं वो भी क्या होते हैं, कम क्वालिटी के निकाले जाते हैं। इंस्पायरेशन की जो रेंज है वो 40 टू 85% देखी जाती है, यानी कि इतना ज़्यादा इसके अंदर यील्ड लॉसेस देखे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट लाइन देखिए, full grown larva of last generation do not however pupate, just a few of them reaches to ground. अब इस लाइन को पूरा पढ़ने से पहले पूरा समझाना चाहूँगा मैं आपको क्या कि इनके जो लार्वा हैं, PINK BOLLWORMS जो हैं, वो फ्लावर के अंदर जो सीड्स होते हैं ना, जैसे कि मान लीजिए एक सीड ये, एक सीड ये, तो एक सीड में डैमेज पहुंचाने के बाद दूसरे सीड के अंदर घुस जाते हैं, मतलब एक सीड दूसरा सीड उसके अंदर एंटर इस तरह से हो जाता है एक लार्वा। मतलब समझ रहे हैं आप, दो सीड्स के अंदर एक अकेला ही लार्वा डैमेज पहुंचाते हुए उसके अंदर डॉर्मेंट स्टेज के अंदर चला जाता है। डॉर्मेंट स्टेज के अंदर हम कह सकते हैं या फिर रेस्टिंग पीरियड के अंदर चला जाता है। अब इनकी रेस्टिंग पीरियड की वजह से ही इनके अंदर हम कह सकते हैं दो तरह की life cycle होती हैं, short duration life cycle, long duration life cycle. Short duration हो सकता है कि इसका रेस्टिंग पीरियड कम हो तो उसे शॉर्ट ड्यूरेशन कह सकते हैं, और हो सकता है कि ये पूरे एक से दो साल तक इसके अंदर डॉर्मेंट ही पड़ा रहे, मतलब इनके बीजों के अंदर इतने लंबे टाइम तक ये रेस्टिंग पीरियड में ही पड़े रहते हैं, ठीक है। और इस वजह से क्या हुआ, मतलब एक सीड दूसरा सीड दोनों आपस के अंदर एक ही लार्वा की वजह से जुड़े रह जाते हैं, तो इस वजह से इन्हें डबल सीड्स कहा जाता है। और इसके अंदर ये न्यूट्रल बैठा है तो फिर इन सीड्स को बाद में काम में ले लिया जाता है, मतलब इनकी सोइंग हो जाती है अगर, तो फिर बाद में हम देखते हैं ये सीड में से बाहर आ जाते हैं और फिर बाद में वापस हम देखते हैं फिर प्यूपा वाली स्टेज में जाकर अल्टीमेटली इनमें से मॉथ निकल आते हैं, मॉथ या कह सकते हैं हम एडल्ट स्टेजेस निकल आती हैं, और उसके बाद हम देखते हैं वापस इनका life cycle चल पड़ता है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इनके अंदर डबल सीड फॉर्म देखा जाता है। तो दो कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स हैं इसकी जो याद रखने हैं हमें, कौन-कौन से, एक डबल सीड फॉर्म और पहला जो हमने पहला जाना था वो रोजेट फ्लावर्स, ठीक है। तो इस लाइन के अंदर क्या लिखा है, full grown larva of last germination do not however pupate, just a few of them reaches to ground. कुछ जो है ग्राउंड पे नीचे चले जाते हैं प्यूपेशन के लिए, लेकिन but the great majority keep feeding inside the ball, लेकिन ज़्यादातर जो है वो बॉल्स के अंदर ही बैठे रहते हैं। And connecting to produce what known as what are known as the double seed, और फिर सीड्स को कनेक्ट करते हुए वो डबल सीड्स बनाते जाते हैं, जो कि आगे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करते हैं, जो कि मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है ना। लास्ट लाइन मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जो कि क्या है, Spotted Ballworms जो है वो गाइनेशियम पार्ट को ज़्यादा डिफेक्ट करते हैं, और जो हमने देखा ये Pink Ballworm है वो एंथर वाले पार्ट पे डैमेज पहुंचाते हैं। ओके, तो अगर अब इनकी life cycle की अगर हम बात करें तो जैसा कि आप जानते हैं कि ये लेपिडोप्टेरन है, तो इनके अंदर कंप्लीट metamorphosis होगा, यानी कि eggs, larva, pupa and adults होंगे इनके अंदर। एग्स जो होंगे वो सिंगली 125 टू 300 होंगे, मतलब सिंगली 125 से 300 एग्स ले किए जाते हैं। किस साइज़ के होते हैं तो आप देख सकते हैं 0.5 मिलीमीटर के होते हैं। सॉफ्ट बॉडी प्लांट्स जो होते हैं, प्लांट के सॉफ्ट बॉडी पार्ट्स होते हैं, वहाँ पे इसको ले किया जाता है, जैसा कि हमने पिछले के अंदर जाना था वैसे ही। 4 से 29 दिन के अंदर इनमें से लार्वा निकल आते हैं, पिंकिश लार्वा होते हैं, एक मिलीमीटर, एक मिलीमीटर साइज़ के होते हैं, जो कि बाद में मॉल्टिंग के बाद 13 मिलीमीटर तक हो जाते हैं, है ना। तो मतलब इनका लार्वा छोटा है, ध्यान दिया आपने, पिछले वाले के अंदर लार्वा बड़ा था फुल ग्रोन होने के बाद। फुल ग्रोन होने के बाद भी ये 13 मिलीमीटर का ही है। तो इस वजह से हम देखते हैं कि ये सीड्स वगैरह के अंदर घुस जाते हैं और उसके बाद डबल सीड फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। तो वो आपको समझ आ ही चुका है। लार्वा से क्या होता है, प्यूपा स्टेज आती है, है ना। तो पर्टिकुलर टाइम के बाद इनके अंदर प्यूपल स्टेज होती है। प्यूपा जो होता है प्लांट पे या फॉलन लीव्स पे देखा जाते हैं। 6 मिलीमीटर साइज़ का प्यूपा होता है, लाइट ब्राउन कलर का होता है, ठीक है, जो बाद में डार्क ब्राउन कलर का हो जाता है। अब ये प्यूपा जो ज़मीन में भी देखे जाते हैं ना, सॉइल के अंदर भी ये प्यूपन, प्यूपन होता है, प्यूपेशन स्टेज होती है इसकी। प्यूपा स्टेज जो है छः से उन-, बीस दिन के बाद, छः से बीस दिन के बाद इसमें से एडल्ट बाहर आते हैं। एडल्ट जो होते हैं वो स्मॉल डार्क ब्राउन मॉथ होते हैं, 1 सेंटीमीटर इनकी लेंथ होती है। Four wings are pointing towards margin, active during night. और नक्टिडी family है तो मतलब ये नाइट के अंदर ज़्यादा एक्टिव होते हैं। एडल्ट्स जो है 2 से 6 दिनों के बाद मैटिंग के बाद एग्स प्रोड्यूस करते हैं और वापस ये life cycle चल पड़ती है, ठीक है।
TLC total life cycle वो है 22 से 77 दिन, है ना, 22 टू 77 डेज़ के अंदर इनकी कंप्लीट life cycle होती है। ओके, अगर साथ में अब इनके मैनेजमेंट को भी जान लें, मैनेजमेंट यहाँ स्क्रीन पे दिया हुआ है, आप पढ़ सकते हैं इनके अंदर। मेन बात तो बस यही है कि इन्फेस्टेड फ्लावर्स वगैरह जो है उनको डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा, हीटर्स वगैरह से इन्हें, आ, इनके अंदर कोशिश की जाएगी कि अगर कोई लार्वा वगैरह है तो उसको डैमेज पहुंचाया जाए, मतलब ख़त्म कर दिया जाए उन्हें। पर्टिकुलर डोज वगैरह जो होती हैं वो आप यहाँ से देख के याद कर ही सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हमने जाना किसके बारे में, PINK Ballworm के बारे में। ओके, तो अब तक हम Spotted Ballworms और Pink Ballworm के बारे में अच्छे से बात कर चुके हैं। अब हम बात करने वाले हैं Red Cotton Bugs के बारे में। ठीक है, जैसा कि आपने शुरू में जाना था कि ये cotton स्टेनर्स हैं, यानी कि cotton के ऊपर रंग छोड़ जाते हैं। कैसे छोड़ जाते हैं वो अभी हम बात करेंगे, लेकिन इनका जो साइंटिफिक नेम है वो है डायस्टर्कस सिंगुलेटस। ठीक है, याद रखेंगे आप डायस्टर्कस सिंगुलेटस। साथ में पास में एक और बग भी लिखा गया है जो कि है dusky Cotton Bug. दोनों ही क्या है, हेमिप्टेरन्स हैं, इसलिए मैंने एक साथ यहाँ लिख दिया है। दोनों ही वास्तव में क्या है, cotton स्टेनर्स हैं। Red cotton bug red colour जो है वो छोड़ जाता है cotton पे, Dusky Cotton Bugs जो है वो ब्लैकिश कलर जो हम कह सकते हैं, काला रंग जो है वो छोड़ जाते हैं रे, रेशों पे या लिंट पे, है ना। इसका साइंटिफिक नेम क्या है Dusky Cotton Bug का, तो देखिए ये है ऑक्सीकेरेनस हाइलेनिपेनिस। है, फोकस्ड हम किस पे रहेंगे, Red Cotton Bug पे। इसके बारे में डिटेल में अगर हम बात करें तो इसका order जो है वो है हेमिप्टेरा और family जो है वो है पायरोकोरिडी। ठीक है, होस्ट की अगर हम बात करें तो cotton के साथ में ये ओकरा, मेज, पर्ल मिलेट और वीट, इन पे भी इसका डैमेज देखा जाता है। ठीक है, डैमेज कैसे देखा जाता है cotton के अंदर, तो उसके बारे में अगर हम बात करें, the insect pest suck the cell sap from the leaves and green balls of cotton. Hemipterans हैं तो क्या होगा, ऑफकोर्स ये सेल सक सक करेंगे, सेल सैप को सक करेंगे, है ना, क्योंकि इनके अंदर माउथ ऑर्गन्स जो होते हैं वो सकिंग टाइप के होते हैं। मतलब ये हम देखते हैं सेल सैप को सक करते हैं लीव्स और ग्रीन बॉल्स में से। Heavily attack bolls open badly and the lint is poorer quality. जो हैवीली बॉल्स होती है जिनके ऊपर अटैक ज़्यादा हो जाता है वो ढंग से खुल ही नहीं पाती और हम देखते हैं उनके अंदर लिंट का जो क्वालिटी है वो गिर जाती है। The seed produced may also have low germination. Seeds जो बनेंगे वो लो जर्मिनेशन होगा, उसका ढंग से जर्मिनेशन नहीं दे पाएंगे आगे जाके, और उनके अंदर सी जो ऑयल होगा वो उसकी क्वांटिटी भी कम हो जाएगी, यानी लेस ऑयल होगा उनमें। The bug stain the lint with their excreta. हमने देखा ना इनका ये रंग छोड़ जाते हैं कैसे, तो हम देखते हैं या तो ये अपनी बॉडी से कोई एक्सक्रीटा छोड़ते हैं जिसकी वजह से ये जो हमारा cotton है उसके अंदर कोई रंग रह जाता है, या हम देखते हैं और body juice as they are crushed in the ginning factories.
गिनिंग फैक्ट्रीज मतलब यहाँ जहाँ गिनिंग का प्रोसेस होता है, गिनिंग प्रोसेस मतलब लिंट को सीड से अलग करना, रेशे को बीज से अलग करने का जो प्रोसेस है जो फैक्ट्रीज में होता है, उसके दौरान हम देखते हैं कि ये क्रश हो जाते हैं, मतलब पिस जाते हैं उन मशीनों में। तो इस वजह से हम देखते हैं कि क्या होता है, इनकी बॉडी जूस से भी क्या होता है, पर्टिकुलर रंग छोड़ दिया जाता है किसके ऊपर, cotton के ऊपर, है ना। नेक्स्ट अगर हम देखें the staining of lint by the growth of certain bacteria, मतलब हम देखते हैं कि ये जो स्टेनिंग है वो वास्तव में सिर्फ इनके एक्सक्रीटा या इनकी बॉडी जूस से ही नहीं होती, और साथ में एक पर्टिकुलर बैक्टीरिया की वजह से भी होती है, जिसे हम कहते हैं निमेटोस्पोरा गॉसिपाइला, गॉसिपी, है ना। तो ये पर्टिकुलर बैक्टीरिया जो होते हैं उनकी वजह से भी इनकी स्टेनिंग देखी जाती है, ठीक है। आगे होगी बात समझ में अब तक किसके बारे में, Red Cotton Bug के डैमेज के बारे में, ठीक है। अब नेक्स्ट जो चीज़ है वो है इनका life cycle. तो इनके अंदर कंप्लीट metamorphosis देखा जाता है, ओ सॉरी, इनके अंदर इनकम्प्लीट metamorphosis देखा जाता है। इनकम्प्लीट मतलब लाइफ के अंदर तीन ही मेन स्टेजेस होंगी, जिसको हम कहते हैं एग, निम्फ एंड एडल्ट। एग्स जो होते हैं क्या खास बातें होती हैं उनके अंदर देखिए, 50 टू 60 इन ग्रुप्स, 50 से 60 इन ग्रुप्स के अंदर छोड़े जाते हैं around plant in the soil. Soil के पास का जो एरिया है प्लांट का, वहीं इनके एग्स ले किए जाते हैं, स्टबल्स के अंदर, है ना, कचरे वगैरह के अंदर प्लांट के, एंड लाइट येलो कलर के होते हैं और 1.2 मिलीमीटर इनका डायमीटर होता है, ठीक है। एग्स 7 दिनों बाद इनमें से क्या निकल आते हैं, एग्स में से निम्फ निकल आते हैं। निम्फ जो होते हैं लाइट येलो कलर के होते हैं, ग्रुप्स में ही निकलेंगे निम्फ भी, क्योंकि हमने देखा जो एग्स थे वो भी निम्फ ग्रुप में थे, तो निम्फ भी बाहर ग्रुप में ही आएंगे। और हम देखते हैं इनकी डोर्सल साइड जो होती है उस पर red with black spot strips देखी जाती हैं, लाल और काले रंग की स्पॉट्स की स्ट्रिप्स, यानी हम देखते हैं पट्टियाँ देखी जाती हैं ना, धब्बों की पट्टियाँ। कौन सी साइड पे, डोर्सल साइड पे। साइड इधर वाली जो साइड्स होती हैं इनको हम लेटरल साइड्स कहते हैं। तो लेटरल साइड पे भी लिखा है, लेटरल साइड्स पे वाइट स्पॉट्स या स्ट्रिप्स देखी जाती हैं, ठीक है। तो ये निम्फ के अंदर कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। निम्फ वास्तव में होते क्या हैं, तो ये इमेच्योर एडल्ट्स ही तो होते हैं। अब यही 3 से 90 दिनों बाद एडल्ट्स में बदल जाएंगे और इसके हम देखते हैं कि ब्लैक स्पॉट देखा जाएगा स्क्यूटेलम पे। स्क्यूटेलम इंसेक्ट के आगे का एक पर्टिकुलर ट्रायंगुलर सा पोर्शन होता है, पार्ट होता है, उसके ऊपर एक ब्लैक स्पॉट देखा जाता है एंड there four wing, और फोर विंग्स पे भी इनके ब्लैक स्पॉट वगैरह देखे जाते हैं। एडल्ट्स 3 से 5 दिनों बाद मैटिंग के बाद एग्स ले करेंगे, वापस life cycle चल पड़ेगी, है ना। और क्या है, टीएलसी जो है इसके अंदर हम देखते हैं कि 40 से 102 दिन की होती है और साथ में 2 से 3 जनरेशन देखी जाती हैं इनके अंदर एक साल के अंदर, ठीक है। समझ आ गया होगा अब तक आपके, आपको Red Cotton Bugs के बारे में। इनका मैनेजमेंट भी स्क्रीन के ऊपर अवेलेबल है, कुछ खास है नहीं इनके अंदर, मतलब होइंग एंड डीप प्लोइंग की जाती है ताकि एग्स वगैरह डैमेज हो जाए, है ना। निम्फ एडल्ट्स को पर्टिकुलर पिकिंग से अलग भी किया जा सकता है, पकड़ पकड़ के, है ना, कलेक्ट करा जा सकता है। डस्टिंग के लिए अलग अलग पर्टिकुलर डोजेस दिखी गई हैं, है ना, लिंदेन, मेलाथियान वगैरह की डोज दी जा सकती है, स्प्रे भी किया जा सकता है और पर्टिकुलर बायो कंट्रोल भी जो है वो भी यहाँ मैंने स्क्रीन के ऊपर दिखा दिया है, तो आप उससे स्क्रीनशॉट देखकर या नोट करके अच्छे से लर्न कर सकते हैं, ओके।
तो चलिए अब फटाफट से नेक्स्ट इंसेक्ट के बारे में भी बात कर लेते हैं, जो कि है cotton white fly. White fly, fly, fly मतलब वो डिप्टेरा वाली फ्लाई नहीं है। पिछले वीडियोस के अंदर भी, भी मैंने आपको पहले बताया था कि Whitefly डिप्टेरा order के अंदर नहीं रखी गई है, ये हेमिप्टेरन है। इसकी जो family है वो है एलिरोडिडी, ठीक है। साइंटिफिक नेम क्या है Cotton Whitefly का? Cotton Whitefly का साइंटिफिक नेम है बेमिशिया टेबैकी। बहुत फेमस है बेमिशिया टेबैकी, है ना, क्योंकि अलग-अलग तरह के हम देखते हैं वायरस की भी वेक्टर होती है ये, है ना, अलग-अलग तरह की डिजीज़ करती है प्लांट्स में, कोई डिजीज़ नहीं करती है, डिजीज़ का वेक्टर होती है, एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट करती है। तो ये बहुत फेमस है कौन, बेमिशिया टेबैकी। इसके बारे में और अगर हम देखें तो इसका जो होस्ट है, मतलब ये किस पे अटैक करती है, तो cotton के साथ में इसका attack okra, cabbage, cauliflower, mustard, तोरिया, मेलन, पटैटो, ब्रिंजल, मतलब इतने अलग-अलग तरह के होस्ट पे इसका अटैक देखा जाता है, ठीक है। कैसे अटैक देखा जाता है तो देखिए, the damage is caused by both nymph and the adults by sucking the sap from the leaves. Leaves जो होती हैं उसमें से सेल सकिंग, सेल सैप को सक किया जाता है। हेमिप्टेरन है तो सकिंग ऑर्गन्स होते हैं इनके पास, माउथ ऑर्गन होते हैं, इस वजह से इनको सेल सैप सक करते हैं। Inserted exclude honeydew which attract sooty moulds. और साथ में मैं आपको पहले भी वीडियोस में बता चुका हूँ कि हेमिप्टेरन्स जो होते हैं वो सेल सैप करने के साथ में honeydew भी सिक्रेट करते हैं। क्यों करते हैं, कि इनकी क्या ज़रूरत होती है honeydew सिक्रेट करने की, इन सबको डिटेल के अंदर हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, है ना। तो मतलब अभी तो इतना जान लो कि honeydew सिक्रेट किया जाता है और उसके बाद हम देखते हैं उस honeydew पे डैमेज देखा जाता है किसका, अटैक देखा जाता है किसका, तो हम देखते हैं फंजाई का। फंजाई का कौन सी फंजाई का, तो सूटी मॉल्ट का, है ना। सूटी मॉल्ट मतलब काली सी जो है फंजाई या कह सकते हैं मॉल्ट का अटैक देखा जाता है। The sticky cotton dew to the honeydew is a serious problem in the fibre processing sector. अब इस honeydew की वजह से हम देखते हैं कि फाइबर प्रोसेसिंग वगैरह जो होती है वो ठीक से नहीं हो पाती, तो इस तरह से इसका डैमेज देखा जाता है। वेक्टर लिखा गया है, ऐसे अलग अलग तरह की डिजीज़ का वेक्टर है ये। कौन कौन से डिजीज़, तो देखिए जो cotton leaf curl virus, C L C U V जिसे हम कहते हैं शॉर्ट में, cotton लीफ कर्ल वायरस जो है उसका बहुत फेमस हम देख सकते हैं कि वेक्टर है। Leaf curl disease of tobacco, vein clearing disease of okra, और साथ में हम देख रहे हैं लीफ कर्ल ऑफ सीसेम। इन तरह की जो वायरल डिजीज हैं उनका ये वेक्टर है। कौन, Cotton Whitefly, ठीक है। life cycle की अगर हम बात करें तो हेमिप्टेरन है तो इनकम्प्लीट metamorphosis होना चाहिए, लेकिन होता नहीं है, है ना। एक्सेप्शनली पिछली वीडियोस में भी बताया था मैंने आपको, एक्सेप्शन के रूप में, अपवाद रूप में इसके अंदर हम देखते हैं कि Whitefly के अंदर कंप्लीट metamorphosis देखा जाता है।
कंप्लीट metamorphosis यानी लाइफ के अंदर चार मेन स्टेजेस होती हैं, egg, nymph, pupa and adults. Eggs की क्या खास बातें होती हैं तो देखिए सिंगली एक सौ से हम देखते हैं 120 एग्स जो ले किए जाते हैं on lower surface of the leaf, leaf के निचली सतह पर छोड़े जाते हैं। येलो ब्राउन कलर की एग्स होते हैं। तीन से पैंतीस दिन में, इतना वेरिएशन क्यों? एनवायरमेंटल कंडीशंस पे डिपेंडेंट होती है इनकी हैचिंग। तो तीन से पैंतीस दिनों बाद इनकी हैचिंग होती है और लाइट ग्रीन कलर के एग शेप्ड निम्फ निकलते हैं। निम्फ का साइज, सॉरी निम्फ का शेप जो है वो एग जैसा होता है, तो इसलिए एग शेप्ड जो है निम्फ निकलते हैं। एक से एक पॉइंट पाँच मिलीमीटर बहुत छोटे छोटे से निम्फ होते हैं ये। आठ से इक्यासी दिन बाद, सॉरी नौ से इक्यासी दिन है ना, तो मतलब nine to eighty one days के बाद ये प्यूपा में बदल जाते हैं। प्यूपा लोअर साइड मतलब लीफ के नीचे साइड पे ही प्यूपा वगैरह प्यूपल स्टेज देखी जाती है। ब्राउनिश कलर का प्यूपा होता है इनका। दो से आठ दिनों बाद ये एडल्ट्स बाहर आते हैं। इनमें से एडल्ट्स जो हैं Whitefly के वाइट ही होने चाहिए, है ना, तो कुल मिला के कहने का मतलब येलोइश या वाइटिश तरह से होते हैं। इनके ऊपर मेन बात यह है कि body covered with white wax, इनके ऊपर वाइट वैक्स जो होता है देखा जाता है। एडल्ट्स में से दो से तीनों, तीन दिन बाद एग्स बाहर निकल आते हैं, निकल आते हैं मतलब मैटिंग के बाद इनके अंदर हम देखते हैं एग लेइंग होती है दो से तीन दिन बाद। तो कहने का मतलब हुआ इस तरह से ये कंप्लीट life cycle होता है इसका कंप्लीट metamorphosis के रूप में। और हम देखते हैं टोटल life cycle जो है सोलह से एक सौ सत्ताईस दिनों के अंदर कंप्लीट हो जाती है। एक साल में, एक ईयर के अंदर इलेवन जनरेशन देखी जा सकती हैं इनकी, ठीक है। तो इस तरह से हमने जाना किसके बारे में, Whitefly के life cycle के बारे में। वापस वो वही कहूँगा कि इसका जो कंट्रोल है वो स्क्रीन के ऊपर अवेलेबल है। रेजिस्टेंट वेराइटीज़ काम में लेना और अलग कल्चरल प्रैक्टिसेस काम में लेना, केमिकल कंट्रोल करना और साथ में बायोलॉजिकल कंट्रोल भी करना, है ना। तो इस तरह से ये जो भी मैनेजमेंट है, इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट जो है, उसको यहाँ स्क्रीन पे दिखाया गया है, आप उसे नोट कर सकते हैं, याद कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब लास्ट हेमिप्टेरन इंसेक्ट के बारे में और बात कर लेते हैं, जो कि है cotton जैसिड्स। एफिड जैसिड दोनों में फ़र्क होता है ना। एफिड जो है एफिडिडी family के अंदर आते हैं, जैसिड सिसेलिडिडी family के अंदर आते हैं, अभी जान रहे हैं आप जैसे। तो ये cotton जैसिड्स जो हैं, इसका दूसरा नाम common name cotton leaf hopper भी है, तो इन्हें हम cotton leaf hopper भी कहते हैं। इसका साइंटिफिक नेम जो है वो है एमरास्का बिक्यूटुला बिक्यूटुला, ठीक है, इस तरह से इसका साइंटिफिक नेम है। हेमिप्टेरन है ये भी, और साथ में हम देख रहे हैं family सिसिलिडी है, जो आपको मैंने बता ही दिया। और इनके अंदर होस्ट देखें, मतलब कौन से अलग अलग प्लांट्स पे इसका डैमेज देखा जाता है, तो ये okra, potato, brinjal, some wild plants like hollyhock, कंगबूटी, है ना, कंगी बूटी, इस तरह से अलग अलग वाइल्ड प्लांट्स पे भी इनका अटैक देखा जाता है। तो कहने का मतलब ये cotton के अलावा और भी कुछ प्लांट्स पे अटैक होता है इनका, तो आप देख सकते हैं होस्ट के रूप में। Adults are winged and wedge shaped, ये जो जैसिड्स हैं, इनके जो एडल्ट्स हैं वो क्या होते हैं, विंग्ड होते हैं, यानी कि पंख होते हैं इनके पास। स्पेशली एडल्ट के बारे में क्यों लाइन कह रहे हैं हम, क्योंकि नेक्स्ट लाइन में लिखा हुआ है कि whereas nymph are wingless, इनके जो निम्फ होते हैं उनके अंदर विंग्स नहीं होते, विंगलेस होते हैं वो। पेल ग्रीन कलर होता है किनका, हम देखते हैं एडल्ट्स का, having black spots on their fore wings. इनके जो फोर विंग्स होते हैं, आगे वाले पंख हैं, उनके ऊपर ब्लैक कलर के स्पॉट्स देखे जाते हैं। पिक्चर के अंदर आप देख भी सकते हैं उन्हें, है ना। नेचर ऑफ डैमेज क्या है भाई, हेमिप्टेरन्स हैं तो ऑफकोर्स वही सब बातें हो जाएंगी। क्या देख लेते हैं, sucking sap वगैरह ना। तो टेंडर लीव्स बिकम्स येलो, जो लीव्स होती हैं वो येलो कलर की हो जाती हैं क्योंकि उनके अंदर ये सेल्स सैप सक करते हैं। The margin of the leaves start curling downwards and reddening, है ना, कि इनकी जो लीव्स होती हैं वो इस तरह से कर्ल होने लगती है नीचे की तरफ, डाउनवर्ड्स कर्लिंग होने लगती है, एंड रेडिंग मतलब लाल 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 उनके अंदर रेडिशनेस देखी जाती है। In the case of severe infestation leaves get a bronze और ब्रिक रेड कलर, जैसे कि रेड कलर में कह रहा हूँ, तो ये सीवियर इन्फेस्टेशन में बढ़ जाता है और इस वजह से इसको हम कहते हैं hopper burn stage. Hopper burn stage rice के अंदर भी, भी हमने बात करी थी, फिर से आज हम बात कर रहे हैं हॉपर बर्न स्टेज के बारे में, है ना। तो आपके पास अगर शॉर्ट क्वेश्चन में क्वेश्चन आता है कि भाई hopper burn stage of cotton किसकी वजह से देखी जाती है, तो हम कह सकते हैं cotton Jassid की वजह से देखी जाती है। इंपॉर्टेंट है ये काफ़ी। तो ये हॉपर बर्न स्टेज कहाँ है, cotton Jassid की वजह से देखी जाती है। समझ आ गई होगी, लाल कलर से एकदम पौधे हो जाएंगे, ऐसा लगेगा जल चुके हों पौधे, है ना, तो इसलिए इसको हॉपर बर्न स्टेज कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें तो the leaves dry shed and the crop growth gets retarded. पत्तियां सूख जाती हैं, गिर जाती हैं, पौधे की ग्रोथ रिटार्डेड हो जाती है, बौना रह जाता है पौधा, कॉजिंग 30% यील्ड रिडक्शन। और इस वजह से हम देखते हैं 30% तक यील्ड के अंदर रिडक्शन देखा जाता है। अब चलते हैं इसकी life cycle की तरफ। हेमिप्टेरन्स है तो ऑफकोर्स लाइफ लाइफ स्टेज में तीन मेन स्टेजेस होंगी, adult nymph and adult, sorry egg nymphs and adults. Eggs जो हैंगे singly within mid veins tissues 15 to 50, 15 से 50 एग्स छोड़े जाते हैं मिड रिब्स पे, है ना, जो मेन पत्ता है उसके अंदर मिड रिब्स में इसकी एग लेइंग होती है। 6 से 4 दिनों के अंदर इसके अंदर हैचिंग होकर निम्फ्स निकल आते हैं। निम्फ्स जो लाइट ग्रीन कलर के होते हैं, ग्रुप्स में होते हैं, ठीक है। अब इनमें निम्फ्स जो है वो 7 से 12 दिन के अंदर डेवलप होके एडल्ट्स में बदल जाते हैं। एडल्ट्स ग्रीन कलर के होते हैं, ब्लैक स्पॉट होता है इनके फोर विंग्स पे, ये सब हमने पहले ही जान लिया। अट्रैक्ट होते हैं ये लाइट की तरफ, ठीक है, यानी कि कंट्रोल में उनके कंट्रोल जो होगा इसके अंदर लाइट ट्रैप्स काम में ले सकते हैं, है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इस तरह से हमने कुछ खास बातें देख ली इनके एडल्ट्स की। एडल्ट्स मैटिंग के बाद 1 से 2 दिन में फिर से एग्स निकालते हैं एंड इस तरह से वापस life cycle कंटिन्यू होता है। TLC total life cycle 12 से 21 दिन के अंदर कंप्लीट होता है। चार जनरेशन देखी जाती हैं एक साल के अंदर, ठीक है। तो इस तरह से हमने ये भी जान लिया इनका life cycle. अगर इसके अगर हम बात करें मैनेजमेंट की, तो मैनेजमेंट के अंदर पर्टिकुलर रेसिस्टेंट वेराइटीज़ होती हैं, जैसे कि M C U three five nine cotton की अलग अलग वेराइटीज़ काम में ली जा सकती हैं, लाइट ट्रैप काम में ली जा सकते हैं, grow lobia as trap crop to attract the coccinellids, है ना। कहने का मतलब ट्रैप क्रॉप के रूप में लोबिया वगैरह लगाया जा सकता है, स्प्रे किया जा सकता है अलग अलग केमिकल्स का, और साथ में हम लास्ट में देख रहे हैं बायोलॉजिकल कंट्रोल के रूप में क्रिस्पा सेम्बेला को काम लिया जा सकता है, है ना। तो इस तरह से हमने जान लिया क्या मैनेजमेंट, life cycle और डैमेज किसका, जैसिड्स का। ओके, तो ये था हमारा आज का video and I really hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हमने इंसेक्ट की डैमेज, उनकी life cycle और साथ में उनकी मैनेजमेंट को भी जाना। फिर भी आप इसे फिर से पढ़ना चाहते हैं तो इसकी पीडीएफ फॉर्म नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, यानी कि इन, इस वीडियो के दौरान जो कुछ भी हमने जाना है उसकी एक पीडीएफ फॉर्म नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप उसे डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। साथ में अगर आप जनरल एग्रीकल्चर की नॉलेज और क्वेश्चन आंसर्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। और इसी तरह के वीडियोस के लिए जुड़े रहिए एग्रीकल्चरल स्टडीज़ से।